आप देख रहे हैं नवोदय टाइम्स punjab kesari TV. उत्तर भारत में मानसून 12 दिन पहले आ चुका है। अगर बात करें Delhi की या नॉर्थ Punjab हरियाणा की तो 12 दिन पहले मानसून आ चुका है, लेकिन अभी जिस तरीके से तापमान बढ़ रहा है, क्या आने वाले दिनों में इस तापमान से निजात मिलेगी? हमारे साथ मौसम वैज्ञानिक चरण सिंह जी हैं। चरण जी, क्या मौसम में जिस तरीके से अभी तापमान जो है लगातार बढ़ रहा है, क्या आने वाले दिनों में क्या लोगों को इसकी राहत मिल सकती है?
बिल्कुल, देखिए मौसम का अपना एक करैक्टर होता है, कभी बरसात होती है, कभी धूप होती है, कभी बादल छाते हैं, तो उस तरह का मौसम रहेगा। अभी जैसे इस समय देख रहे हैं कि बादलों की बहुत कमी है तो तापमान बढ़े हुए हैं, और ये ये जो कमी है बादलों की पूरे Punjab, हरियाणा और Delhi, यहाँ ज़्यादा बादलों की संभावना अगले दो दिन नहीं है। छुटपुट बादल छाएंगे या एक पास, पासिंग शावर जिसे हम बोल सकते हैं उसकी उम्मीद है। परंतु उसको चलते हुए जो तापमान वर्तमान में देख रहे हैं जो छत्तीस सैंतीस बने हुए हैं, ये आज भी रिपोर्ट होंगे और कल भी इसी तरह के बने रहेंगे, क्योंकि ये जो मानसून ट्रफ है उसमें अभी जो मॉइस्चर है या जो हमारी पल्सेज आती हैं उस, उस, वो ज़्यादा एक्टिव नहीं है। तो हमको उम्मीद है कि पाँच तारीख से एक बार फिर बादलों का घेराव ज़्यादा बढ़ेगा, बरसात भी होगी और उस समय तापमानों में चार से पाँच डिग्री तक की कमी आ जाएगी, नहीं फिर से तापमान तीस के आसपास आ जाएंगे, उस समय में लोगों को राहत मिलेगी।
लेकिन सर, पाँच छः तारीख सात तारीख की आपने बात करी, क्या Delhi में हैवी रेन होने की संभावना है या फिर नॉर्मल रेन होने की संभावना है?
देखिए, Delhi-NCR में अभी भारी बरसात की संभावना नहीं है। हम पाँच छः सात तारीख में लाइट टू मॉडरेट रेन की संभावना कर रहे हैं, उससे ज़्यादा संभावना नहीं है। भारी बरसात तभी होती है जब मानसून ट्रफ बहुत एक्टिव हो या कोई लो प्रेशर सिस्टम Delhi के आसपास मूव कर रहा हो, तब ज़्यादा बरसात की संभावना होती है। तो उस तरह के सिस्टम अभी नॉर्थ वेस्ट इंडिया के लिए नहीं है।
अगर Punjab की बात करें तो हरियाणा की बात करें तो वहाँ पर किस तरीके का मौसम रहने वाला है आने वाले दिनों में?
देखिए, जैसा Delhi का लगभग वैसा ही Punjab, हरियाणा और राजस्थान, और हम जम्मू की भी बात करें, जम्मू कश्मीर, वहाँ तो बहुत ही हल्की पासिंग शावर्स एक दो जगह में संभावना, अगले दो दिन ज़्यादा बरसात की संभावना इन्हीं राज्यों में नहीं है। हालांकि पाँच तारीख और छः तारीख से फिर से Punjab, हरियाणा, राजस्थान और जम्मू कश्मीर में रेनफॉल एक्टिविटी बढ़ जाएगी।
लेकिन सर, क्या जो मानसून पहले आया इसका कोई असर जो है कम बारिश या ज़्यादा बारिश ऐसा पड़ेगा?
देखिए, टोटल मानसून की बरसात में इसका बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ता है, परंतु अर्ली बरसात जो अच्छी होती है, मैं अगर इंडिविजुअल लेवल पर बोलना चाहूँ तो किसानों की जो खेती की तैयारियों के लिए ये अर्ली जो बरसात है ये बहुत ही बेनिफिशियरी रहेगी।